ये जार्खन के दुश्वनों को जार्खन के लोग जितना जल्दी पहचानेंगे उतना जार्खन का भाग्य सुनिश्चित होगा साथियों ये लोग स्वार्त और सत्ता में किसी भी हद तक जा सकते हैं आज संथाल परगना और कुल्हान में बंगलादेशी और रोहिंग्या गुस्पेट बहुत बड़ा खत्रा है जार्खन के शहर हो या जार्खन के गाउं इस गुस्पेट के कारण हर जार्खन्डी आज सुरच्चित मैसूस कर रहा है इनके लोग जार्खन मुक्ती मोर्चे के बीतर भी गुस गए है जानते हैं ऐसा क्यों हुआ क्योंकि जेमें में कॉंग्रेस का भूत गुस गया है साथियों जार्खन के तीन सबसे बड़े दुश्मन है ये जार्खन के दुश्मनों को जार्खन के लोग जितना जल्दी पहचानेंगे उतना जार्खन का भाग्य सुनिश्चित होगा जार्खन के ये तीन दुश्मन है जेमें, आरजेडी और कॉंग्रेस जार्खन के निर्मान का बदला आज भी आरजेडी जार्खन चे उतारती है और कॉंग्रेस को तो जार्खन से नफ्रत है ही कॉंग्रेस पार्टी ने इतने दसक तक दिल्ली में बैठकर देश पर राज किया लेकिन इनों ने देश के दलीट, पिछड़ा और आदिवासी समाज को आगे नहीं बढ़ने दिया साथियों ये लोग स्वार्थ और सत्ता में किसी भी हद तक जा सकते हैं आप देखिए ये जे में वाले जिनोंने आदिवासीों के वोट से अपनी राजनीती चमकाई आज वो किस के साथ खड़े हैं ये लोग आदिवासीों के जंगल, जमीन पर कबजा करने वालों के साथ हैं इस समय जार्खन का बहुत बड़ा मुद्दार गुस्पेट हर जार्खंडी के लिए चिंता का विशय बना हुआ है नवजवान बेटियों के हर माबाप के लिए राज की निंद उड़ाने वाला बना है दो तिन दिन पहले ही जार्खंड हाई कोट ने एक स्वतंत्र पैनल से गुस्पेट की जाँच के आदेश दिया है लेकिन यहाँ जेमेम सरकार ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि जार्खंड में गुस्पेट हो रही है भाई और बहनों आज संथाल परगना और कुलहान में बंगला देशी और रोहिंग्या गुस्पेट बहुत बड़ा खत्रा है इस पूरे खेत्र की पहचान यहाँ की डेमोग्राफी बहुत तेजी से बदल रही है आप ये नीचे रखिए पीछे लोगों को दिखता नहीं है नीचे रखिए आप आप सबको नीचे रखिए वो फ्रेम वागेर जब नीचे रखिए आप आपका प्यार मेरे सर आखो पर भाई मैंने देख लिया आपकी मेहनत की मैं इज्जत करता हूं आप भी नीचे रखिए पीछे लोगों को परेशानी हो रही है प्लीज आपने इतना बढ़िया चित्रा बनाया आपका प्यार मुझे मंजूर है इसको नीचे रखिए पीछे वालों को परेशानी हो रही है आपका ये प्यार मेरे सर आखों पर है भाई मैं इस प्यार को कभी भूल नहीं सकता हूं साथ्यों मैं गुस्पेट की बात कर रहा था संथाल प्रगना में आदी वास्चियों की आबादी तेजी से कम हो रही है यहां के लोगों की जमीने हडपी जा रही है गुस्पेटिये पंचायों तो पर व्यवस्था पर कबड़ा कर रहे हैं बेटियों के साथ अत्याचार की वारदाते बढ़ रही है जारखन के शहर हो या जारखन के गाउं इस गुस्पेट के कारण हर जारखन्डी आस्वरश्चित मैसूस कर रहा है साथियों सक्चा यह है कि जी एम एम के लोग बंगलादेशी और रोहिंगिया गुस्पेटियों के साथ खड़े है यह गुस्पेटिये और कट्टर पंधी जे एम एम को भी अपने कबजे में लेते जा रहे हैं इनके लोग जारखन्ड मुक्ति मोर्चे के भीतर भी गुस गए है जानते हैं ऐसा क्यों हुआ क्योंकि जे एम एम में कॉंग्रेस का भूत गुस गया है जब किसी पार्टी में कॉंग्रेस का भूत गुस जाता है तो तुष्टी करण ही उस दल का इकलोता एजंडा बन जाता है इसके लिए सबसे पहले ये लोग दलीक आधिवासी और पिछडा समाच के हीतों की बली चड़ाते हैं यही हाल जे एम एम का भी हो रहा है इसलिए हमें एक बात साप साप समझनी होगी जे एम एम और कॉंग्रेज जैसे दलों को आपका वोट नहीं चाहिए ये दल मजभब के नाम पर अपना वोट बैंक बनाना चाहते हैं यही समय है हमें इस खत्रे को यही पर रोकना होगा इसके लिए जारकन के हरेग नागरिक को एक जुट होना होगा भाजपा को मजबूत करना होगा साथियों वोट बैंक की पॉलिटिक्स करने वाले लोग किसी के भी सगें नहीं होते जेमेम सरकार के पांच साल का कारकाल इसका सबूत है वोट लेने के लिए लोग आदिवासियों के नाम पर राजनीती करते हैं लेकिन जेमेम के लिए आदिवासी समात का सम्मान नहीं अपना सियासी फायदा सब से उपर है आज जारखन का गरीब आदिवासी पुद्राए क्या चमपई सोरें जी आदिवासी नहीं थे क्या क्या वो ये गरीब परिवार से नहीं आते थे क्या लेकिन जिस तरह उन्हें अपमानित किया गया जिस तरह मुख्यमंत्री की कुर्शी कब जाने के लिए उन्हें अपमानित करके हटाया गया उससे जारकंड के हर गरीब आदिवासी का दिल गहरी चोट पहुँची है दुख से भरा हुआ है शीता सोरें जी तो उनके ही परिवार अपने ही परिवार से थी लेकिन एक महिला होने के बावजुद उन्हें अपमानित और बेदखन किया गया इसका जवाब जारकंड का हर आदिवासी देगा जारकंड की हर माता हर बैड हर बेटी देगी साथियों जारकंड का निर्मान बड़े सपनों के लिए हुआ था लेकिन इन सपनों का इन आकांचाओं का क्या हुआ ये सब ब्रस्टा चार और लूट की भेट चड़ गए और आप जानते हैं इस देश की सबसे ब्याइमान और महा ब्रस्ट पार्टी एक ही है कौंगरेस पार्टी इस देश का सबसे ब्रस्ट परिवार एक ही है कौंग्रेस का परिवार ब्रस्चाचार की सारी धाराएं वहीं से निकलती है ये जेमेम वाले भी उसी स्कूल से ट्रेनिंग लेते हैं और उस स्कूल का नाम है कॉंग्रेस स्कूल अप करप्षन जार्खन मुक्ति मोर्चा ने पांच सार में केवल एक ही काम किया है जार्खन की लूट और चारों तरफ भृस्टाचार जेमेम सरकार ने जल जंगल जमीन सम्में प्रश्चा चार किया एक और यहां का गरीब शहरों में रहने वाला मद्दमभग एक एक रुपिय के लिए पसीना बहाता है दूसरी और इस सरकार के मंत्री और इनके साउसत के ठिकानों से उनके नो करों के अड़े से सेक्रों करोर कैश बरामद होता है हजारों करोर रुपिय के गोटाले होते हैं आपको याद है ना कैसे नोटों के पहाड जारकन से निकले थे टीवी में महिनों तक के पहाड दिखाए जाते थे ये नोटों के मशीन से नोट नहीं आई ये नकली नोट नहीं थे ये आपकी महनत की कमाई का पैसा उन्होंने लूट करके जेब बरा था ये आपका पैसा है भाईयो भेहनो इस चुनाव में ये ब्रस्टा चार करने वाले आपके धन को लूटने वाले देश के खजाने को लूटने वाले जारखन के खजाने को लूटने वाले उसकी पाई पाई का हिसाब करना हम सबकी जिम्मेदारी है मुझे आपको आवा साथ चाहिए भाईयो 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 झाल झाल